अधिक ऐसे जगह हैं जो जहां पर खतरा है उसको चिन्हित करके उसको दुरुस्त करना है। पंद्रह तारीख का डेडलाइन दिया है।
वो ऑलमोस्ट टाइम पे काम हो जाएगा, लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि अभी नेपाल में काफ़ी बारिश हुआ और गंडक में सड़सठ हज़ार क्यूसेक से ज़्यादा पानी इसी समय कल आ गया था और गंडक गंडक ही ज़्यादा देख रहे हैं कि बारिश का, और जो सीमांचल एरिया है वहाँ भी दो दिन से काफ़ी बारिश हो रही है। तो गंडक में भी पूरा डिपार्टमेंट अलर्ट मोड में है, ये मैं बता सकता हूँ। और आ, हमारे लिए चिंता का विषय बिहार में बारिश क्या हुई उससे ज़्यादा चिंता होता है नेपाल में बारिश क्या हुई। तो नेपाल में काफ़ी बारिश हुई है और गंडक में पानी काफ़ी आया है, लेकिन हम लोग अलर्ट हैं, कोई इमीडिएट खतरे की बात नहीं। और सीमांचल में भी आपको आइडिया है कि पूर्णिया, किशनगंज इस सब में काफ़ी बारिश अभी हो पिछले दो दिनों में हुई है। तो हम लोग अलर्ट हैं, डिपार्टमेंट के सारे लोग चौबीसों घंटे मॉनिटर कर रहे हैं सिचुएशन।
जून के पहले सप्ताह में ही बारिश थी।
ये तो क्लाइमेट चेंज का सबसे बड़ा असर है।
तो सामने देख।
जो हम लोग सोचते थे कि पंद्रह जुलाई के बाद फ्लड आता है या अगस्त में आता है, इसीलिए आपको पता है कि इस बार एक जून से ही फ्लड फाइटिंग का काम हम लोगों ने पहली बार शुरू किया, जो पंद्रह जून से होता था। इसलिए कि अब बारिश का कोई टाइम ही नहीं है, फ्लड कब आएगा वो अब आप मेजर नहीं कर सकते। कभी भी फ्लड आ सकता है, किसी भी समय फ्लड आ सकता है। आज जून हम लोग मान रहे हैं और वो दिखाई पड़ रहा है, पटना में इतना आइडिया नहीं लग रहा है, लेकिन सीमांचल साइड में, इधर गोपालगंज और इस सब साइड में तो काफ़ी बारिश, नेपाल साइड में जो बारिश हो रही है, तो कब क्या परिस्थिति बनेगी। लेकिन इतना मैं ज़रूर आप लोगों के माध्यम से एश्योर करना चाहता हूं कि जितना मुख्यमंत्री जी ने मॉनिटर किया, पूरा रिव्यू किया पूरे स्टेट का, और लगातार मॉनिटर कर रहे चीज़ों को, डिपार्टमेंट भी अलर्ट है सारे चीज़ों को लेकर के। और एक जो हम लोगों को बड़ा एडवांटेज मिल रहा है वो है अर्ली वार्निंग सिस्टम का। जो आप लोग जाके, कुछ लोग जाके देखे भी है, जो हमारा मैथमेटिकल मॉडलिंग सेंटर है पटना में, अब वो जो एक असेसमेंट करके देता है, और पाँच दिन पहले ही हम जिला के डी एम को, हमारे विभाग के इंजीनियर हैं, उनके पास सारा डेटा रहता है कि अगले पाँच दिन में यहाँ मानसून का क्या हाल रहने वाला है। तो जहाँ ज़्यादा बारिश की संभावना रहता है वहाँ डिपार्टमेंट और लोकल प्रशासन के लोग ज़्यादा अलर्ट पे रहते हैं। तो वो एक बड़ा एडवांटेज उसका मिल रहा है, इसलिए कोई चिंता की बात नहीं।
सर, गांव में जब पानी घुस।
हाँ, मेरा इसमें बड़ा स्पष्ट है भाई, मैं देखता हूँ दिल्ली के आते हैं कुछ पत्रकार और कैमरा लेके हम नाव लेके चले जाते हैं। आप रिवर बेड के अंदर घर बना लेंगे, आप चल चलिए मेरे साथ, मैं आप लोगों से भी आग्रह करूंगा, आप पानी के नदी के बीच में जाके घर बना लेंगे तो पानी कहाँ जाएगा? जो आप गांव कह रहे हैं, गंगा का बहुत सारा गांव है, सीमांचल में बहुत सारा घर है जो एज पे जाके बना लिया। अब जैसे ही बारिश ज़्यादा होती है तो स्वाभाविक है वहाँ जाएगा वो पानी। कभी कभी रिवर्स अपना कोर्स भी बदल लेता है, रास्ता बदल लेता है। सीमांचल में कितना ब्रिज ऐसा बना है जो ब्रिज तो बन गया, बाद में नदी का रास्ता ही बदल लिया, ब्रिज ऐसे ही खड़ा है, तो वो एक अलग प्रॉब्लम है। लेकिन जहाँ जहाँ पॉपुलेशन है, जहाँ गंगा के किनारे और अन्य जगहों पर भी, वहाँ हम लोग पूरा अलर्ट मोड में है और फ्लड फाइटिंग का काम एक जून से शुरू हो गया है। जहाँ से ये समस्या आ रही आ रही है उसको हम लोग रिजॉल्व कर रहे हैं।
क्या नीतीश कुमार जो चर्चा है?
अशोक जी ने बताया अभी, नीतीश कुमार जी को दो हज़ार पच्चीस तक बिहार के जनता का सेवा का मैंडेट मिला हुआ है और दो हज़ार पच्चीस तक नीतीश कुमार जी बिहार की सेवा करेंगे।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।